अमोर परखंड की सभी नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ने से परखंड के सभी 25 पंचायतों के गाउं में पानी घुश गया है। जाने वाली प्रधानमंदरी सरक की भी इस्तिती काफी देनिये है। किन्तु लोग गाउं में फसे रहने के कारण अभी सही तरीके से उसका लाब नहीं ले पा रहा है। यह कुल्टोला खारी है। यहां पर कटान हो रहा है क्या। बहुत ज्यादा ही कटान हो रहा है चरागली के घर के पीछे है। बहुत ज्यादे कट रहा है। कितना परिवार का होगा यह मोहला लगवाव। तकरीबन यह डेर सो परिवार का पर्शासन के तरफ से कोई सुविधा कोई सुविधा अभी तक नहीं है। है कि मकफूल कॉंसी म है वानीपर कौन सा भूण वह मर्म अच्छा अपनों पलोग नेलूड में है कौनसी थसरका जोड़ा तो घर से अप लोग यहां सरक पर आगे कब आये हैं आज रात में आये हैं रात में आये हैं तो पानी बढ़ी रहा है ना तो क्या सा बेवस्ता है खना पिना कैसे खाते हैं जो कोई बवस्ता ने है सार आपनों को जो चिला भी नहीं है जो चला वन लो लो अब शब भी लिया खाट रहा है तो कैसे खाना होना बनाई जो चेतर के बाइसी को जिघलगांक मार्क जो एस्टा हाईवे 99 आज आज इस्टा आपको में जिखाना चाह रहा है तो एस्टा आज़ पानी बढ़ रहा है यहां पर पानी से पानी से बढ़ रहा है जिनसे सभी ज़ाओ घरों में पानी परिश के सिता है कि इस तर्फ देखा आपने यहां पर इस चीठी बहुत खराब है ने यहां बड़ी दारी जया पारी यहां बड़ी जया पारी अगे पर इस चरट पर दिल्पुल पानी का बहुत देख है यहां बड़ जाओ ज़ब आप तो तो कि इसे आप यहां पानी चल राया है यह जो। कहा सारे है आप लोग? प्सक्षाइल अपलोग बाकी उधर भी पानी उने चल रहा है कि रोड पे यह पहला केस है यह गेरवाचो के आसपास जो है इसे पानी चल रहा है और उधर क्या इस्थे थी थी और अमोर से पहले? अमोर के पहले खी कैसे फूल या विरार प्राप्लावला है? चोप्रा के पास अमोर से सनोज कुमार की रिपोर्ट